सो हाय, मेरा नाम प्रेम पांडे है और आप देख रहे हैं educational hix. तो बहुत दिनों से एक डिमांड आ रही थी कि भैया Grammar के कुछ ऐसे क्वेश्चंस ले आइए जो कॉन्सेप्ट हर साल सीबीएसई रिपीट करती है। तो यार हमने 20 ऐसे क्वेश्चंस आपके लिए चूज किए हैं जो कॉन्सेप्ट हर साल इंग्लिश Grammar में रिपीट होता है, लेकिन यही कॉन्सेप्ट्स हमने नए पैटर्न ऑफ क्वेश्चंस के थ्रू आपको इस वीडियो में समझाया हुआ है। भाई इस वीडियो में आप जितने भी क्वेश्चंस देखोगे वो Grammar के हर हिस्से से हैं, reported speech, error detection, gap filling, तो आपका ओवरऑल प्रैक्टिस होने वाला है। इन सभी क्वेश्चंस के पीछे कोई ना कोई रूल है और इन्हीं रूल्स को हम छोटे-छोटे ट्रिक्स से समझने की कोशिश करेंगे इस वीडियो में। तो यार पूरे वीडियो में बने रहो, मैं आपका ज्यादा समय नहीं लूंगा क्योंकि ये काफी इंपॉर्टेंट है। आप टू एक्स की स्पीड में भी इसे देख सकते हो। So let's move to question number one. मेरे साथ प्रैक्टिस करते चलो और गेस करते चलना कि कौन सा आंसर होना चाहिए, ठीक है। मैं आपको समय भी दूंगा। तो let's start the video now. Okay, fill in the blanks using the correct form of the word in the bracket for the given portion of a novel. एक नॉवेल का हिस्सा दिया है यहां पर, ये एक गैप फिलिंग का क्वेश्चन है, आपको फिल करना है इस वाले वर्ब का करेक्ट फॉर्म, ठीक है। तो आइए हम पढ़ते हैं कि the protagonist dash his fears and stood tall against the antagonist, marking a pivotal moment in the story. यार इस पूरे सेंटेंस को पढ़ने में ना हमें कहीं ना कहीं कोई ना कोई हिंट जरूर दिया रहता है जिससे हमें पता चलता है कौन सा फॉर्म ऑफ वर्ब होगा यहां पर। अच्छा, पता करने की कोशिश करो कोई दूसरा वर्ब है क्या यहां पर। प्रोटोगोनिस्ट वर्ब है नहीं, his fears verb नहीं है, स्टूड, हाँ ये एक वर्ब है यहां पर और ये है हमारा वर्ब का सेकेंड फॉर्म। कौन सा फॉर्म है? वर्ब का सेकेंड फॉर्म है और ये देखो जुड़ा हुआ है एंड से। मैंने आपको पहले भी बता रखा है भैया कि एंड एक ऐसा पलड़ा है जो दोनों तरफ इक्वल वेट लेता है, यानी अगर इस तरफ वर्ब की सेकेंड फॉर्म है तो इस तरफ भी वर्ब की सेकेंड फॉर्म ही होनी चाहिए। ये एंड का एक छोटा सा रूल हमेशा याद रखना। तो यहां पर स्टूड है, ऐसे ही कन्फ्रंट का सेकेंड फॉर्म हम यहां पर लिख देंगे, that is confronted. Confronted. मेरे हिसाब से समझ में आ रहा होगा कि भैया एंड एक ऐसा कंजक्शन है जो दोनों तरफ सेम फॉर्म ऑफ वर्ब लेता है। Let's move to question number two. हम क्वेश्चन नंबर टू की तरफ चलेंगे। यार ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं और इतनी इजी लैंग्वेज में ना कोई आपको समझाने वाला नहीं है जैसे हम समझेंगे इस वीडियो में, तो बस ध्यान से देखते चलो। क्वेश्चन नंबर टू की तरफ आते हैं और हमारा क्वेश्चन नंबर टू कह रहा है कि identify the error and supply correction for the given sentence from a commercial company's current marketing strategy. ये क्वेश्चन बहुत बार हम ले चुके हैं, करंट मार्केटिंग स्ट्रेटेजी। देखो यार, चाहे गैप फिलिंग का क्वेश्चन हो, एरर डिटेक्शन का क्वेश्चन हो, ये वाला जो क्वेश्चन होता है, ये जो मेन होता है वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है। कैसे, ये हम देखेंगे। The company aimed at increasing authority in areas frequently visited by the clients. अब इसमें आपको गलती ढूंढनी है और करेक्शन सप्लाई करना है।
The company aimed at increasing authority in areas frequently visited by the clients. अब देखो यार, कोई इंप्रूवमेंट हो सकता है क्या यहाँ पर? हम देख रहे हैं कि क्वेश्चन में दिया है करंट मार्केटिंग स्ट्रेटेजी, यानी अभी की मार्केटिंग स्ट्रेटेजी के बारे में बात हो रही है, प्रेजेंट के। लेकिन यहाँ पर एम का काम तो पास्ट में हो रहा है, क्योंकि ये वर्ब की सेकंड फॉर्म है। वर्ब की सेकंड फॉर्म यानी पास्ट में काम हो रहा है, इसको हमें इंप्रूव करना होगा। तो एरर क्या हो जाएगा? जी हाँ, एम्ड होगा, और करेक्शन क्या हो जाएगा? एम्स। क्या होगा? एम्स। अब देखो ऐसा क्यों किया और तुम कैसे पहचान सकते हो? भाई देखो, हमने देखा कि गलती कहां हो सकती है। एरर करेक्शन में आपको गलती ढूंढने को केवल चार ही चीज चेक करनी है। सबसे पहला आपको चेक करना है कि क्या वर्ब का सही फॉर्म लगा है। यहां पर वर्ब का गलत फॉर्म लगा था, इसलिए हमने वर्ब चूज कर लिया है ना। दूसरा आपको चेक करना है कि कहीं हमारा सब्जेक्ट और वर्ब का एग्रीमेंट सही हुआ है, कहीं मॉडल ऑक्सिलरीज का गलत इस्तेमाल तो नहीं हुआ है, या कहीं डिटर्मिनर्स तो गलत यूज नहीं हुए हैं। इन्हीं चारों चीजों में हमें गलती ढूंढनी होती है। हमने देखा यहां पर वर्ब की सेकंड फॉर्म थी, हमने गलती ढूंढ ली। क्यों? क्योंकि भैया यहां पर बोल रहा है करंट मार्केटिंग स्ट्रेटेजी, यानी प्रेजेंट की, यूज हो रहा है पास्ट का वर्ब, तो यहां पर ये गलत है। एम्ड हमारा एरर होगा और एम्स हमारा करेक्शन होगा। Did you get it? Now we will be moving to our next question, that is question number 3। तो भैया क्वेश्चन नंबर 3 हमसे कुछ ऐसा कह रहा है कि ये है रिपोर्टेड स्पीच का क्वेश्चन, ठीक है। दो लोगों के बीच में बातचीत हुई है और इसी बात को हमें रिपोर्ट करना है, है ना। देखते हैं क्या बातचीत हुई है। कह रहा है कि read the dialogue between a student and a professor regarding a research paper. Professor कहता है कि why do you choose this topic for research. Student कहता है कि I believe this topic is very relevant in today's context. अब देखो, select the correct option to complete the reporting of the above dialogue. किसका डायलॉग रिपोर्ट करना है? The professor asks the student. Professor का डायलॉग रिपोर्ट करना है ना। प्रोफेसर ने बच्चों से पूछा, अब क्या पूछा वो आपको ये पूरा सेंटेंस रिपोर्टेड स्पीच में बदलना होगा। आइए हम इसको बदलते हैं। हम बदल सकते हैं इसको कि वाई का वाई ही रख देंगे। और देखो, कभी भी क्वेश्चन को हम रिपोर्टेड स्पीच में बदलते हैं तो हेल्पिंग वर्ब चला जाता है पीछे और सब्जेक्ट आ जाता है आगे, है ना। तो वाई और यू जो कि सेकंड पर्सन है, सेकंड पर्सन हमारा ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग यानी सुनने वाले के अकॉर्डिंग बदलता है। तो यू सुनने वाला कौन है? स्टूडेंट। स्टूडेंट के लिए हम ही यूज कर सकते हैं। तो हम क्या कहेंगे कि वाई ही डिड बदल जाएगा हैड में, हैड और चूज का हो जाएगा चूजन, ठीक है।
अब देखो, अब देख लो यार, इतना ही हमने बदला है बस। अब देखो इतना किस वाले ऑप्शन में आ जाता है वही हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा। देखो why he had chosen that topic, why he had chosen this का दैट हो जाता है, बिल्कुल यही वाला ऑप्शन हमारा सही होगा, ए वाला, क्योंकि और किसी में देखो ये है नहीं। वाई ही हैड चूजन देखो है किसी में, इसमें नहीं है, इसमें भी नहीं है। और आगे देख लेते हैं हम, एक और ऑप्शन बचा हुआ है वाई चूजिंग दिस टॉपिक, इसमें भी नहीं है। तो ऑब्वियसली हमारा एक ही बचता है और ये है ए वाला ऑप्शन। अब ऐसे क्वेश्चंस रिपोर्टेड स्पीच के जिसमें ऑप्शंस दिए होते हैं उसमें सबसे सिंपल सा काम आपको क्या करना है भैया, ये देख लो कि जिस सेंटेंस को बदलना है, जैसे हमने इस सेंटेंस को बदलना था तो हमने इस सेंटेंस में देखा कि ये हेल्पिंग वर्ब यूज हुई है डिड, है ना। बस इतना देख लो कि डिड किस में बदलता है, आपको याद होना चाहिए डिड बदल जाता है हैड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म में। देखो हैड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म सिर्फ आपको इसी ऑप्शन में मिलेगी और किसी ऑप्शन में नहीं मिलेगा। तो सिंपल था ना, बस हमें इतना ही आना चाहिए कि भैया कौन सी हेल्पिंग वर्ब किस में बदल जाती है। अगर नहीं आता तो ऊपर जाके इंफॉर्मेशन बटन पर रिपोर्टिंग स्पीच का जो पूरा टॉपिक हमने समझाया आपको वो जाके देख लेना है ना। तो यार मतलब क्वेश्चंस इतने भी टफ नहीं है जितना हमने हवा बना के रखा है Grammar के, बहुत ही इजी क्वेश्चंस है और मुझे पता है तुम लोग कर ले जाओगे, है ना। चलो let's move to our next question, that is question number 4। कह रहा है कि complete the line from a historical document. Historical यानी पुरानी बात है, पास्ट के वर्ब्स यूज होने चाहिए, ठीक है। क्या लिखा है कि a king must always put his people first, a king, an king या द किंग। अब तुम बताओ मेरे दोस्त, आपको बताने से पहले मैं आपको दो चीजें बताना चाहता हूं। एक तो ये कि ए और एन ये एक ऐसे आर्टिकल्स हैं जो जनरल केस में यूज हुए जाते हैं, यानी अगर आम राजा की बात हो रही हो, किसी भी राजा की बात कर रही हो जनरल में, तो हम ए और एन का इस्तेमाल करेंगे, और अगर आप किसी पर्टिकुलर राजा के बारे में बात कर रहे हो तो हम द का इस्तेमाल करेंगे। इतना सिंपल सा यूज आपको पता होना चाहिए। ए और एन जनरल केस में यूज होता है, द पर्टिकुलर केस में यूज होता है। तो अब इस सेंटेंस को पढ़ो और बताओ कि क्या किसी एक राजा के बारे में बात हो रही है या सभी राजाओं के बारे में बात हो रही है। चलिए पढ़ते हैं। King must always put his people first. अब ये हर राजा को ऐसा करना चाहिए कि वो अपने लोगों को पहले रखे। जब हर राजा की बात हो रही है, मतलब जनरल सेंस में बात हो रही है, तो हम ए या एन लगाएंगे। अब डिपेंड करता है कि ये वॉवेल साउंड आ रहा है कि कॉन्सोनेंट साउंड, तो ऑब्वियसली एक कॉन्सोनेंट साउंड है किंग, के एक कॉन्सोनेंट आता है, इसलिए हम इसमें क्या भरेंगे, ए फिलअप करेंगे। इज दैट क्लियर? समझ में आ रहा है? बहुत सिंपल था, हमने कॉन्सेप्ट यूज किया, ये आर्टिकल्स फिल करना था। ए एन जनरल केस में यूज होते हैं और द पर्टिकुलर केस में यूज होता है, इतना तो पता होगा ना। चलो अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर, दैट इज क्वेश्चन नंबर fifth. यार मुझे बोलने में प्रॉब्लम हो रही है, मैं दवा लेके रखा हुआ हूँ, मुंह में पूरे अल्सर हो चुके हैं, फिर भी मैं बोलने की कोशिश कर रहा हूँ और मेरे आवाज से आपको कोई प्रॉब्लम नहीं हो रही होगी, समझ में आ रहा होगा ना सारी चीजें। So let's move to our next question, that is question number 5। Reported speech का ये क्वेश्चन है, क्या रिपोर्ट करना ये देखते हैं। Sunita asked Venkat how much is the rent for your flat. अब देखो मैंने बताया है ऐसे वाले क्वेश्चंस करने का ट्रिक मैंने आपको बताया है कि भैया रिपोर्टेड स्पीच वाले क्वेश्चन जिसमें ऑप्शंस दिए गए हो ना, उसमें केवल हेल्पिंग वर्ब को बदल के देखो। इज का वॉस हो जाता है, हमें इतना पता है। देखो वॉस किसमें किसमें दिया हुआ, इसमें भी दिया है, इसमें दिया है, इसमें नहीं है तो ये तो बिल्कुल नहीं होगा, इसमें, इसमें भी दिया है। तो अब हमारे पास तीन बचते हैं। और अब यहाँ पे एक ट्रिक और देख लो कि हमेशा क्वेश्चन वाले सेंटेंस में पहले क्या चेंज होता है, हमारा सब्जेक्ट यानी the rent पहले आएगा, वॉस बाद में आएगा। तो देखो the rent पहले आना चाहिए, ये गलत है, ठीक है, the rent यहां पर पहले आया है और यहां पर भी the rent पहले आया है। तो अभी ये दो ऑप्शन हमारे पास अभी भी और बचे हैं। अब हम इसको चेंज करके देखते हैं कि how much the rent for his flat was, how much the rent for his flat was, ये बी वाला ऑप्शन हमारा बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन होगा, क्योंकि अगर सिंपली आप इसको रिपोर्टेड स्पीच में भी बदलते हो ना तो ये क्या हो जाता है, हाउ का how he रहता है, इज बदल जाता है हमारा वॉस में। वॉस अभी हम नहीं बदलेंगे, पहले हम बदलेंगे ये subject, the rent for your. अब देखो यार your second person है और इस वाले फॉर्मूले से अगर हम देखें सन अपॉन 1 2 3 से, तो सेकंड पर्सन हमेशा ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग यानी सुनने वाले के अकॉर्डिंग बदल जाता है। तो योर सुनने वाला कौन है, वेंकट, एक लड़का है, लड़के के लिए हम हिस का यूज करते हैं ना। तो अब देखो, अब देखो how, how much, how much the rent for his flat, अब आखिरी में इच का हो जाएगा वॉस। तो देखो हमारा ये बी वाला ऑप्शन इससे बिल्कुल मिलता जुलता है कि Sunita asked Venkat how much the rent for his flat was. I think simple था, है ना। चलो now moving to question number 6, ध्यान से पढ़ते हैं कि read the sentence and identify the error in the given sentence. आपके सामने एक वाक्य है, ऑब्वियसली इसमें कोई गलती होगी और उसको ढूंढ के हमें एरर वाले सेक्शन में लिखना है और क्या सही है वो करेक्शन वाले सेंटेंस में लिखना है। तो आइए पढ़ते हैं कि we often make mistakes while taking risk but all brush them aside and learn. कुछ मतलब ऐसा निकल रहा है कि we often make mistakes while taking risk, हम अक्सर गलती करते हैं जब हम रिस्क लेते हैं, but all brush them aside, लेकिन सभी इस चीज को साइड में रख देते हैं और उससे सीखते हैं।
We often make mistakes while taking risk but all brush them aside and learn. यार यहाँ पर ये ऑल कुछ फिट नहीं बैठ रहा है। इतना तो समझ में आ रहा है कि हम सब गलती करते हैं, लेकिन हम सब गलतियों को साइड में नहीं रखते, हम में से केवल कुछ लोग गलतियों को साइड में रखते हैं। तो ये ऑल थोड़ी ना होना चाहिए। कुछ के लिए क्या यूज कर सकते हैं, सम यूज कर सकते हैं, मेनी यूज कर सकते हैं, है कि नहीं है। तो एरर में लिखेंगे भैया ऑल और यहां लिखेंगे हम सम, सम लिख सकते हैं या मेनी लिख सकते हैं। क्या हो जाएगा यहां पर, we often make mistakes while taking risk but some brush them aside, some brush them aside and learn. हाँ अब ठीक हुआ हमारा। तो समझ रहे हो यार, कहीं भी दिक्कत हो सकती है, डिटरमिनर में भी दिक्कत हो सकती है। मैं मानता हूं डिटरमिनर पहचानना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, लेकिन सेंस निकालोगे तो ये भी बहुत आसानी से हो जाएगा। Moving to question number 7, complete the given narrative by filling the blanks with the correct option. Gap filling का क्वेश्चन है, क्वेश्चन ध्यान से पढ़ते हैं, लेकिन उसके पहले अगर तुम्हें ऑप्शन में दिख जाए कि भैया वर्ब फिलअप करना है, क्या फिलअप करना है, वर्ब फिलअप करना है, तो सबसे सिंपल सा काम होना चाहिए, ये पता करो कि जिस सेंटेंस में वर्ब फिलअप करना है वो कौन से टेंस में है। अगर ये पता चल गया कौन से टेंस में है, उसी टेंस का वर्ब भरो, आपका काम आसान हो जाएगा। तो हम अब पढ़ेंगे ये पता लगाने के लिए कि भैया कौन से टेंस में हो तुम। After years of struggle the protagonist finally है यहां पर, ठीक है। After years of struggle the protagonist finally dash his goal. अब तुमको क्या वाइब आ रही है कि क्या ये प्रेजेंट का हो सकता है, पास्ट का हो सकता है। फिर से पढ़ते हैं, आफ्टर ईयर्स ऑफ स्ट्रगल यानी बहुत दिनों तक स्ट्रगल करने के बाद जो प्रोटागोनिस्ट था फाइनली अपने गोल तक पहुंच गया, पहुंच गया। आ, ए और ई जिसके लास्ट में आए समझ जाना वो पास्ट इंडेफिनिट है। पास्ट इंडेफिनिट यानी वर्ब की सेकंड फॉर्म, वर्ब की सेकंड फॉर्म ये है नहीं, ये है, ये है नहीं, ये है नहीं, तो हमारा कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, that is option number B. जी हाँ, ये पूरा सेंटेंस आपको पता है पास्ट में है। कैसे? क्योंकि इसमें, अ, कह ही रहा है कि बहुत सालों तक स्ट्रगल करने के बाद जो प्रोटागोनिस्ट था फाइनली अपने गोल तक पहुंच गया, ये काम हो चुका है, है ना, पहुंच गया। जिसके लास्ट में आ, ए, ई आ जाए उसमें हम वर्ब की सेकंड फॉर्म लगाते हैं सेंटेंस बनाने के लिए। तो इसमें वर्ब की सेकंड फॉर्म भरनी चाहिए, हम यहां पर फिलअप करेंगे अचीव्ड। Have you get it? मेरा समझ में आ रहा है कि मैं क्या बोल रहा हूं? बिल्कुल समझ में आ रहा होगा, है ना। Let's move to our next question, that is question number 8। Report करना है, रिपोर्टेड स्पीच का हमारा क्वेश्चन है, देखते हैं क्या रिपोर्ट करना है। अच्छा, दो लोगों में बातचीत हुई है, एक साइंटिस्ट वन है कि this discovery could change the way we understand the universe.
साइंटिस्ट टू कहता है yes it's truly ground breaking. अब हमें क्या रिपोर्ट करना है? अफर्म्ड। अफर्म्ड मतलब होता है यस। तो अब आगे की बात हमें रिपोर्ट करनी है, ये वाली बात। देखो यार सिंपल सा, अगर पूरे सेंटेंस के लास्ट में खाली स्थान दिया रहे ना तो हमें पता होना चाहिए कि ये तो दूसरा वाला सेंटेंस ही हमें रिपोर्ट करना है। अच्छा, इट्स ट्रूली ग्राउंड ब्रेकिंग को जब हम इसको रिपोर्टेड स्पीच में बदलेंगे तो ये क्या हो सकता है? देखो इट हमारा थर्ड पर्सन है, बदलेगा नहीं, तो इट का इट ही रहेगा। इज, इज का क्या हो जाता है? वॉस हो सकता है। It was truly ground breaking, it was truly ground breaking. जी हाँ, हमारा ये वाला ऑप्शन हो जाएगा कि scientist one stated that the discovery could change the way they understood the universe and scientist two affirmed that it was truly ground breaking, है ना। बहुत सिंपल था, बस सिंपली हमने क्या किया, हमने बस ये वाला जो हेल्पिंग वर्ब था इज, उसको बदल दिया वॉस, बाकी इट इट ही रहता है, क्योंकि अगर इस वाले फॉर्मूले के हिसाब से हम जाएं तो जो थर्ड पर्सन होता है उसका नो चेंज होता है, यानी वो बदलता है ही नहीं, है ना। तो मेरे हिसाब से आपको समझ में आ रहा होगा मैं क्या कह रहा हूं। Let's move to our next question, that is question number nine. यार देखते जाओ, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है अगर आप बोर्ड का एग्जाम देने जा रहे हो, है ना। कोई यहाँ पर बकवास चीजें नहीं चल रही है, मैं पुरानी आउटडेटेड चीजें पढ़ा रहा हूं आपको, बिल्कुल लेटेस्ट है, यही कॉन्सेप्ट आपके एग्जाम में आने वाले हैं, तो क्यों ना प्रैक्टिस करते हैं साथ में, है ना। खुद तो करोगे नहीं इतना तो मुझे पता है। Now let's move to question number nine. Gap filling का क्वेश्चन है, भरना है those, then और दीज में से, है ना। तो आइए ध्यान से पढ़ते हैं। कह रहा है कि fill in the blanks by choosing the correct option to complete the following. ठीक है, करेक्ट ऑप्शन चूज करते हैं। क्या है कि in the email to all staff members, कोई कह रहा है कि एक ईमेल है जो सारे स्टाफ मेंबर्स को भेजा गया है। Please make sure to attach the revised guidelines. कह रहा है कि जो ईमेल भेजोगे उसमें सारे गाइडलाइंस को अटैच करना and should be reviewed before our meeting on Friday. और जो गाइडलाइंस भेजोगे वो गाइडलाइंस दोबारा रिव्यू हो जाना चाहिए। जो गाइडलाइंस तुम भेजोगे, ये देखो in this email to all staff members. अब देखो यहां पर कह रहा है कि एक ईमेल भेजा जा रहा है हमारे द्वारा और इस ईमेल में आपको रिवाइज्ड गाइडलाइंस अटैच करना है और, और फिर इसी गाइडलाइन को रिव्यू करना है। इसी, इसी के लिए हम क्या यूज करते हैं, दोस्त का यूज नहीं करते, दोस्त का यूज हम उसी के लिए करते हैं, देन तो करते नहीं है। क्या यूज करेंगे, सिंपल सा चीज है, दीज। इसी गाइडलाइन को रिव्यू करना जरूरी है, कब, before our meeting on Friday. तो बहुत सिंपल सा था। दोज और दीज का यूज तो आपको पता है ना, ये नियर बाई प्लेसेस के लिए यूज होता है। कोई चीज अगर नजदीक हो तो हम दीज का यूज करेंगे और कोई चीज दूर हो, फार बाई चीज हो कोई, तो हम दोज का यूज करेंगे। तो I hope आपको इतना समझ में आ रहा होगा, है ना।
Okay, let's move to our next question, that is question number 10। कह रहा है कि भाई read the following line about elephants and complete the following narrative. Elephants के बारे में कुछ लाइन दी गई है, उसको पढ़ते हैं और पता लगाते हैं कि क्या और कौन सा ऑप्शन बिल्कुल सही होगा, है ना। एलिफेंट्स डैश अदर एलिफेंटाई, दो लोग हैं, एक तो छोटे-छोटे दूसरे एलिफेंट्स हैं और खुद एलिफेंट्स हैं, ये दोनों were once classified with other thick skinned elephants and other elephantidae were, uh, once classified with other skinned या but other elephantidae या also elephantidae या with elephants with other elephantidae were once classified with other। हाँ, तो हमारा तो यही वाला ऑप्शन हमें थोड़ा सा ठीक लग रहा है। अब मैं इसको ग्रामरली बताता हूं आपको कि कैसे ये सही बैठेगा यहाँ पर। तो भाई साहब देखो, यहाँ पर एक एलिफेंट्स की बात हो रही है और अगर हमने विथ लगाया तो elephants with other elephantidae, elephants हैं और साथ साथ में जो दूसरे एलिफेंटाई हैं, इन दोनों को क्लासिफाई किया जाता है with other thick skinned mammals. हम यहाँ पर एंड क्यों नहीं लगा सकते भैया, तुम्हारे दिमाग में ऑप्शन आ रहा होगा, बट तो बिल्कुल नहीं होगा, ऑल्सो तो बिल्कुल नहीं होगा। एंड क्यों नहीं लगा सकते? अगर हम एंड लगाते ना यार, देखो अगर हम एलिफेंट्स लगाते और अदर एलिफेंटाई लगाते तो ये दोनों ना एक दूसरे से अलग हो जाते। एलिफेंट्स एलिफेंटाई ये दोनों एक ही प्रजाति है ना, इसलिए हम लिखेंगे विथ के साथ, एलिफेंट्स के साथ जो दूसरे एलिफेंटाई हैं वो सभी, है ना। तो I hope आपको ये भी समझ में आ गया होगा। Let's move to our next question, that is question number 11। तो हमारा एरर करेक्शन का ये क्वेश्चन है। अ, इस सेंटेंस में देखते हैं, पढ़ते हैं क्या लिखा है कि identify the error and supply the correction for the following sentence in a user manual of a smartphone. एक जो स्मार्टफोन आप खरीदते टाइम आपको एक कागज का मैनुअल मिलता है, उसी में कोई बात लिखी गई है, देखते हैं क्या बात है और क्या सही हो सकता है, है ना, कुछ गलती ढूंढनी है इसमें। To unlock your phone swipe down from top of the screen then enter your pin. तो क्या गलती हो सकती है? टू अनलॉक योर फोन, यहां तक तो कोई दिक्कत नहीं है। टू के बाद वो आपकी फर्स्ट फॉर्म आई है, सही बात है। योर फोन भी सही बात है। Swipe down from top of the screen सही है, स्वाइप डाउन करना है और कहां से करना है, from top of the screen, तो ये भी बिल्कुल सही है। अब गलती सिर्फ इतने में ही हो सकती है, then enter your pin, then T H A N, भाई ये कंपैरिजन वाला देन है। ये कौन सा वाला देन है? ये कंपैरिजन करने वाला देन है। और हमें यहां पर कौन सा देन चाहिए? ये वाला देन चाहिए। देन मतलब किसी एक काम को करने के बाद दूसरा, जब हम स्क्रीन को स्वाइप डाउन करेंगे उसके बाद हम पिन डालेंगे। तो यहां पर हमें ये टी एच ए एन कंपैरिजन वाला देन नहीं चाहिए, हमें ये वाला देन चाहिए, समझ रहे हो? तो ये भी याद रखना कि भैया देन हमारा कंपैरिजन वाला होता है और देन हमारा एक के बाद दूसरा काम करने के लिए होता है। सिंपल था, आसान था यार, अब इससे ज्यादा आसान क्या चाहिए आपको। Let's move to our next question, that is question number 12। क्या बोल रहा है? रिपोर्ट द फॉलोइंग डायलॉग। बहुत ही सिंपल है, रिपोर्टेड स्पीच का क्वेश्चन है। चलिए रिपोर्ट करते हैं। सी सेड, तो सी सेड है तो सी सेड का सी सेड ही लिखेंगे हम। उसके बाद कॉमा इन्वर्टेड कॉमा हटा के हम लगाते हैं दैट, क्योंकि भैया आगे हमारा असर्टिव सेंटेंस है, ऐसा सेंटेंस जो फुल स्टॉप से खत्म होता है उसके लिए हम दैट लगाते हैं कि सी सेड that. अब आई, अगर इस फॉर्मूले से हम यूज करें तो 1 2 3 यानी फर्स्ट पर्सन बोलने वाले के अकॉर्डिंग बदल जाता है, सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग बोलता है। फर्स्ट पर्सन हमारा आई है, बोलने वाली सी है, तो यहां पर हम सी लिखेंगे। She said that she will be का हो जाएगा would be, she would be, attending का अटेंडिंग ही रहेगा, attending the conference, conference next week का हो जाएगा फॉलोइंग वीक, ठीक है, फॉलोइंग वीक। बहुत सिंपल सा हमारा रिपोर्टेड स्पीच का क्वेश्चन था। She said that she would be attending the conference following week. बस हमने दो चीजें बदली, विल का कर दिया वुड, नेक्स्ट का कर दिया हमने फॉलोइंग। आसान था ना, याद कर लो यार, इतनी छोटी छोटी चीजें इसमें। अगर इन 20 क्वेश्चंस की छोटी छोटी चीजें आप याद करोगे ना तो अगले 20 क्वेश्चंस की भी छोटी छोटी चीजें याद करोगे। इससे आपके पास बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स बन जाएंगे और एग्जाम में सोचने के लिए समय नहीं बचेगा, बस करने के लिए भागोगे मेरे दोस्त। So let's move to our next question, that is question number 13, और हमारा गैप फिलिंग का क्वेश्चन है, as you can clearly see it. Question number 13 देखते हैं क्या है कि select the correct option to fill in the blanks. आपको सही ऑप्शन ढूंढना है। टेक एन अम्ब्रेला, कहा जा रहा है कि अम्ब्रेला ले लो। It dash rain any time. अच्छा, अगर तुम्हारे घर वाले तुमको कहते हैं कि भाई अम्ब्रेला लेते जाओ, कभी भी बारिश हो सकती है, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि उन लोगों को ये चीज बिल्कुल पहले से पता है कि बारिश हो सकती है, पूरी संभावना है, है ना। अच्छा, संभावना है, पूरी संभावना है, स्ट्रांग पॉसिबिलिटी है, तो मस्ट not तो लगाएंगे नहीं क्योंकि ये निगेटिव में है, ये कह रहा है कि भाई संभावना नहीं है, नहीं नहीं, इसको हटा देंगे हम। Take an umbrella, it had to rain, अगर हम हैड टू लगाएं मतलब जबरदस्ती कर रहे हैं हम कि भैया बारिश तो होनी ही चाहिए, नहीं होगा, है ना। माइट, माइट मतलब होता है शायद ही बारिश हो, नहीं नहीं भाई छाता लेने के लिए कह रहा है ना, शायद बारिश कैसे हो सकती है, होगी ही बारिश। माइट तब यूज करते हैं जब किसी चीज के होने की संभावना बहुत कम हो, 10-15% हो। यहां पर संभावना ज्यादा है कि बारिश हो सकती है, तो बचा क्या हमारे पास, केवल शुड। क्या यूज करेंगे हम यहां पे? जी हां, शुड यूज करेंगे। It was so simple. चलो Now moving to question number 14, और मेरा इरादा तो ये है कि इस वाले क्वेश्चन को ना तुम घर से करके मेरे कमेंट बॉक्स में कमेंट करो। अब बताओ तुम लोग कितने लोग इस क्वेश्चन को कर पाओगे, मैं देखना चाहता हूं यार कि कितने लोग इस क्वेश्चन को कर पाओगे। मेरे दोस्त ऐसा करो, स्क्रीनशॉट ले लो, सेव कर लो और इस क्वेश्चन का ना मुझे कमेंट करके बताओ आंसर। अब जितने ज्यादा कमेंट आएंगे ना उतना ज्यादा मुझे मोटिवेशन मिलेगा कि मैं और ऐसे क्वेश्चंस आपके लिए लेते आऊं, ठीक है। तो चलो ये वाला क्वेश्चन मैं आपके लिए होमवर्क छोड़ रहा हूं, स्क्रीनशॉट ले लेना। अब चलते हैं आगे, इसका आंसर मैं नहीं बताऊंगा, मैं देखना चाहता हूं कि भाई कितने लोग मेरे रिपोर्टेड स्पीच के ट्रिक्स को समझ रहे हैं, देख रहे हैं, है ना। Now let's move to our next question, that is question number 15. Uh, कह रहा है कि fill in the blanks by using the correct form of the verb. Verb का करेक्ट फॉर्म भरना है, तो यार और हमें, हमें कुछ और देखना ही नहीं है। अगर वर्ब का करेक्ट फॉर्म भरना है ना, सिंपल सा काम होना चाहिए, ये पता करो कि कौन से टेंस में है। हमें सिंपली पता चल रहा है एम लिखा है यानी प्रेजेंट टेंस में है, है ना। जब प्रेजेंट टेंस में है तो यहां पर हम एक प्रेजेंट का वर्ब भरेंगे। अब देखो, I am writing to inform you that we have, अब देखो हैव यहां पर ऑलरेडी लिखा है, हैव के बाद हमें पता है भैया वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है, ये तो बड़ा सिंपल था, है ना, हमने फालतू चोचले पाल रखे थे, कंप्लीटेड हो जाएगा। तो हमें इतना सिंपल सा रूल पता है कि हैज, हैव, हैड, इन तीनों के बाद हमेशा वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है। तो हमने देखा हैव लिखा है, वर्ब की थर्ड फॉर्म आनी है, कंप्लीटेड कर दिया, सिंपल हो गया, है ना। Let's move to our next question, that is question number 16, ठीक है। हमारा क्वेश्चन नंबर 16 क्या कह रहा है देखते हैं। एरर करेक्शन का क्वेश्चन है। इस वाले सेंटेंस में हमें एरर ढूंढना है, देखते हैं क्या लिखा है कि the ancient ruins of Rome. यार ऐसे क्वेश्चंस जिसमें सब्जेक्ट क्लियर नहीं रहते, जैसे देखो इसमें आपको दिख रहा है सब्जेक्ट आपको क्लियर नहीं समझ में आ रहा होगा, लेकिन ये पूरा सब्जेक्ट है हमारा। बात किसके बारे में हो रही है, the ancient ruins of Rome है हमारा सिंगुलर सब्जेक्ट। कैसा सब्जेक्ट है? सिंगुलर सब्जेक्ट, सिंगुलर सब्जेक्ट है ना। एंशिएंट रुइन्स ऑफ रोम की बात हो रही है। अब जब इसकी बात हो रही है सिंगुलर सब्जेक्ट है, तो ये आर क्या कर रहा है यहां पर, इज होना चाहिए। तो सिंपल सा यही मिस्टेक था, हम आर लिखेंगे गलती वाले में और करेक्शन वाले में हम लिखेंगे इज। अब बोलोगे भैया कैसे पहचानेंगे, तो यार देखो ऑफ के बाद जो है उससे हमें मतलब नहीं है, हमें मतलब है ये द एंशिएंट रुइन्स। अब ये एंशिएंट रुइन्स देख के आप ये मत समझ लेना ये प्लूरल है, ये है हमारा सिंगुलर ही, है ना। तो चलो अब आगे चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, दैट इज क्वेश्चन नंबर 17। क्या कह रहा है, कह रहा है कि भाई fill in the blanks by choosing the correct option to complete the live feed on a school news channel, है ना। क्या लिखा है कि the results of the science fair are in and our school robotics. देखो यार अब मैं आपको कितनी बार बताऊं, और मैं बहुत बार बता भी चुका हूं आपको कि गैप फिलिंग जिसमें आपको वर्ब भरना होता है उसमें ना पता करो कौन सा टेंस है।
हमने पता कर लिया यहां से आर से कि भैया ये प्रेजेंट टेंस है। अब जब ये प्रेजेंट टेंस है तो इसमें प्रेजेंट का ही वर्ब भरना चाहिए। ये तो पास्ट का है, फ्यूचर का है, पास्ट का है, बचा हमारा यही हैज बीन अवॉर्डेड, जो कि इकलौता प्रेजेंट का वर्ब है, यहां पर यही फिल होगा। तो सिंपल सा ट्रिक था, हमें देख लेना है कि भैया कौन से टेंस में है और इन चारों में से कौन सा उस टेंस में आंसर है, वही हमारा करेक्ट ऑप्शन होता है। Let's move to our next question, question number 18। ये बिल्कुल हमारे लेटेस्ट सैंपल पेपर से मिलता जुलता क्वेश्चन है। लेटेस्ट सैंपल में भी, पेपर में भी एक क्वेश्चन था गैप फिलिंग का, जिसमें कुछ पोएम की लाइन दी गई थी। इसमें भी देखो पोएम की लाइन दी गई है। देखो क्या भरना है अपन को ना, इतना लंबा चौड़ा पढ़ने की जरूरत ही नहीं है, बस इतना पढ़ो कि हमें देखो यहां पर वर्ब भरना है, वर्ब भरना है। और मैं हमेशा कहता आ रहा हूं कि वर्ब भरने वाले क्वेश्चन में पता कर लो टेंस कौन सा है और उसी टेंस में हमारा वर्ब भरता है, है ना। Together we will conquer, future में है we will कंक्योर, हम कंक्योर करेंगे। टुगेदर we will, देखो यहां पर भी we will use हुआ है और इतना पता है विल हो या सैल हो, इनके बाद कौन से वर्ब की फॉर्म आती है बताओ भाई। ये मॉडल ऑक्सिलरीज हैं, इनके बाद हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है। तो देखो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म कौन सी है, ये है नहीं, ये है नहीं, ये है नहीं, बचा हमारा बी वाला ऑप्शन, यही है हमारा सही ऑप्शन इसमें। तो छोटी छोटी चीजें यार हमें खुद ही हिंट देती है कि कौन सा ऑप्शन इसमें सही ऑप्शन होगा। जैसे इसमें देखो हमें विल से पता चल गया, इतना तो पता है कि विल के बाद वर्ब का फर्स्ट फॉर्म आता है, तो हमें यहां से पता चल गया कि भैया वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ही भरनी है और हमने ले आके भर दी, काम हो गया हमारा, है ना। चलो let's move to our next question, that is question number 19। Identify the error and supply the correction. Error क्या है देखते हैं। एक नोटिस है कि employees will be requested not to use the elevator during a fire emergency situation. अब जब नोटिस जारी कर दी गई है तो विल बी तो होना ही नहीं चाहिए मेरे दोस्त। अब ये तो फ्यूचर की बात हो रही है, तो एम्प्लॉइज will be नहीं, प्रेजेंट की बात करें हम, प्रेजेंट के लिए हम लगाते हैं आर, क्योंकि यहाँ पे एम्प्लॉइज है प्लूरल में, तो हम क्या लिखेंगे एरर में, एरर में लिखेंगे will be और करेक्शन में लिखेंगे आर। अब देखो आर लगा के देखो ये सेंटेंस सही बैठ रहा है कि नहीं। Employees are requested not to use the elevator. जैसे तुम्हारे स्कूल में कोई नोटिस आती है तो क्या होता है, all the students are hereby inform that, यही बोला जाता है ना, यही बोला जाता है ना। ऐसे ही एम्प्लॉइज आर रिक्वेस्टेड, प्रेजेंट में नोटिस हमेशा कहां होती है, प्रेजेंट में होती है। Are you getting my point? Let's move to our next question, जो कि इस पूरे पीडीएफ का आखिरी क्वेश्चन भी होगा। मेरे दोस्त ये पीडीएफ की लिंक ना आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगी, वहां से भी जाके आप इसको प्रैक्टिस कर सकते हो। अच्छा, हमें गैप फिलिंग भरनी है, इसमें देखते हैं क्या है कि a teacher is giving instructions to a group of students for a group project. Please choose dash some many any topic for your project. अब देखो टॉपिक, ये है सिंगुलर, है ना। टॉपिक के साथ एक चीज मैं आपको बताता हूं जो जिंदगी भर याद रखना, अगर कोई डिटर्मिनर भरना है, डिटर्मिनर, तो डिटर्मिनर को हम एक एक करके लगा के देखेंगे कि क्या ये बोलने में सही बैठ रहा है। अच्छा, पहले हम उठाते हैं मेनी को। Please choose many topic, many topics होना चाहिए यार, मेनी ले रहे हो तो टॉपिक्स होना चाहिए, टॉपिक क्यों, तो मेनी तो होगा नहीं। अच्छा, please choose some topic, some topics होना चाहिए, कुछ टॉपिक्स चूज करो, न कि सम टॉपिक। भाई टॉपिक सिंगुलर है और एनी है हमारा सिर्फ जो कि सिंगुलर के साथ यूज हो सकता है, सम और मेनी नहीं। तो a teacher is giving instruction to a group of student for a group project, please choose any topic for your project. तो हमने यहां पर क्या भर दिया, any. So these are our top 20 questions जिनके आने के चांसेस बहुत ज्यादा हैं। भाई साहब कॉन्सेप्ट्स यही रहते हैं, जितने ट्रिक्स हमने इस पूरी वीडियो में बताए रहते यही हैं, बस क्वेश्चंस का वर्ड्स चेंज हो जाता है, आप ऐसे समझ लो, ठीक है। तो कैसी लगी वीडियो, वीडियो को लाइक करके यार एक बार बता देना, कमेंट सेक्शन में उस वाले क्वेश्चन का कमेंट आंसर कर देना। मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक ख्याल रखो अपना, अपनों का। बाय बाय, लव you all, जय हिंद।